Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper hacker. तो आज का जो वीडियो रहने वाला है Bsc पार्ट वन वालों के लिए Physical Chemistry है, थर्ड पेपर है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आज का Activation Energy यानी सक्रियण ऊर्जा। सक्रियण ऊर्जा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पार्ट फर्स्ट वालों के लिए, थर्ड पेपर है आपका। तो आज का टॉपिक देखते हैं सक्रियण ऊर्जा, Activation Energy है आपका, ठीक है। इसको कहते हैं सक्रियण ऊर्जा, ठीक है। सक्रियण ऊर्जा के नाम यानी Activation Energy, ठीक है। Activation Energy है क्या, ठीक है, इसकी थ्योरम को देखते हैं। कोई भी केमिकल रिएक्शन मॉलिक्यूल के बीच में कॉलिजन के कारण होती है, ठीक है। यानी कोई भी केमिकल रिएक्शन होगी तो किसी भी मॉलिक्यूल के बीच में कॉलिजन के कारण होती है, ठीक है। सभी कॉलिजन इफेक्टिव नहीं होते हैं। कॉलेज जो कॉलेडाइजिंग मॉलिक्यूल एक निश्चित मिनिमम एनर्जी को ग्रहण करते हैं और यह मिनिमम एनर्जी को क्या करते हैं, थ्री होल्ड करते हैं, ठीक है। ये क्या करेंगे, ये इस अभिक्रिया में यानी कुछ तो एनर्जी को मिनिमम एनर्जी ही ये क्या करेंगे, एनर्जी मिनिमम एनर्जी जो बहुत कम ऊर्जा होगी मिनिमम एनर्जी को ये फ्री होल्ड करेंगे। बाकी अगर ये रिएक्शन होती भी हैं तो सभी जो कॉलेजन इफ़ेक्टिव होते हैं, जितनी भी जितनी भी कॉलेजन्स होंगी वो इफ़ेक्टिव नहीं होंगी और कॉलेडाइजिंग जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक निश्चित एनर्जी को ही एब्जॉर्ब करेंगे और निश्चित एनर्जी को ही ये प्रोड्यूस करते हैं। अगर इनके बीच में रिएक्शन होता है तो ना तो ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है और ना ही इनसे ना ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी और ना ही ज़्यादा ये ऊर्जा को, ज़्यादा एनर्जी को ये प्रोड्यूस करेंगे। तो जो Activation Energy होती है, एक्टिवेशन किसी भी रिएक्शन के बीच में होगी तो ये केमिकल रिएक्शन है, मॉलिक्यूल के बीच में होगी और कॉलिजन के कारण ये एनर्जी यानी ये रिएक्शन होगी। तो इस प्रकार की जो एनर्जी होती है तो इसको क्या कहते हैं, कॉलिजन एनर्जी। अधिकतर मॉलिक्यूल की जो काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है, जितनी भी मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी थ्रेशोल्ड एनर्जी से कम होती है। इसे निम्न फिगर के द्वारा शो किया जाता है। जैसे ये आपका फिगर दिया हुआ है, थ्रेशोल्ड है, यहाँ पे देखिएगा एक डायग्राम दिया हुआ है रिएक्शन कॉलिडाइनेट, ठीक है। इधर आपका देखिए ये एनर्जी शो कर रहा है, ठीक है, ये आपका ये आपका रिएक्शन ऑर्डर्ड है। तो एनर्जी को देखिए यहाँ पे एनर्जी लेवल शो कर रहा है, देखिएगा यहाँ पे मान लीजिए कोई ए प्लस बी से स्टार्ट होता है कोई और ये बहुत ऊपर तक जाकर थ्री होल्ड आपका जो एनर्जी है ये लगभग वापस कहाँ आ जाता है, सी डी पोजीशन पर। ये यानी जो एनर्जी है लगभग इस तरह से ये ऊपर की तरफ बढ़ता है और बढ़ने के बाद में एक कंडीशन ये आती है जहाँ से ये स्टार्ट होता है वहीं पर ये आके वापस रुक जाता है, यानी वहीं पर वापस लौटकर आ जाता है एनर्जी। यानी इसका जो ग्राफ है और बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, हाँ, और जो थ्रेशोल्ड एनर्जी है वो आपकी ऊपर तक पहुँचेगी, यानी एट एट हाइट पॉइंट तक पहुँचेगी और फिर वहाँ से वापस होना स्टार्ट हो जाती है। अतः Activation Energy को, जो Activation Energy है उसको इस प्रकार भी डिफाइन किया जा सकता है, ठीक है, इस प्रकार डिफाइन किया जा सकता है, वह एक एक्सेस एनर्जी जिसे, जिसे रोटेंड मॉलिक्यूल थ्रेशोल्ड एनर्जी को एक्टिवेशन करने, एक्टिव करने के लिए ग्रहण करने करते हैं। यानी जितना भी हमारा थ्रेशोल्ड एनर्जी है उसको आप एक्टिव करेंगे, एक्टिव करने के लिए यानी थ्रेशोल्ड एनर्जी है एज ए कहना चाहिए उसको एक पोजीशन में ऐसी होती है, एक सॉरी जो बोलते हैं इसको लगभग कांस्टेंट पोजीशन में होती है। इसको एक्टिव करने के लिए, इसको एक्टिव करने के लिए ग्रहण करते हैं, उसे Activation Energy के नाम से जाना जाता है। एक्टिवेशन मान लीजिए कोई जलने वाला जैसे ज्वलनशील पदार्थ रखा है, मान लीजिए कोल रखा है, अब इसे कोल को एक्टिवेट करने के लिए इसमें एक्स्ट्रा सोर्स से इसको बर्न किया जाएगा। मान लीजिए आज तो किसी स्टिक से बर्न कीजिए या फिर किसी दूसरे ऐसे सोर्स से इसे टच कीजिए जहाँ से ये जलना स्टार्ट हो जाए। तो Activation Energy का मतलब यानी उस वो एक सबस्टेंस तो है लेकिन वो अभी एक्टिव नहीं है, उसे एक्टिव करने के लिए क्या करेंगे कि एक हम किसी एक्स्ट्रा सोर्स को, जैसे मान लीजिए ये कोल है, ठीक है, कोल पीस है, ठीक है, कोयले का एक टुकड़ा है, अभी ये कैसी है, इनएक्टिव एनर्जी है, ठीक है, यानी ये एक सबस्टेंस है, अभी ये एक पदार्थ है, ठीक है। इसको एक्टिव करने के लिए क्या चाहिए आपको, आउट सोर्स ऑफ फायर। क्या चाहिए, आउट सोर्स ऑफ फायर, ठीक है, तब ये क्या होगा, जाके एक्टिव होगा, फिर ये अपना काम करना लगे, करने लगेगा। ये एनर्जी कॉलिजन को इफेक्टिव बनाती है, जिसके कारण जो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है वो activation energy equal to activation energy equal to threshold energy minus average energy, ठीक है, यानी एक फॉर्मेशन बनता है कि activation energy equal to threshold energy minus average energy, ठीक है, एक फार्मूला यहाँ से क्रिएट होता है। जो प्रोडक्ट होता है वो फॉर्मेशन होता है, तो इससे एक फार्मूला भी फॉर्म होता है। यहाँ से इसमें जो दी हुई रिएक्शंस हैं, जो आपकी थ्योरम है, यहाँ से Ea रिएक्शन की एक्टिव, जो ये रिएक्शन है आपकी, इसको क्या कहेंगे, Activation Energy के नाम से जाना जाता है। तथा ई ए वन, यहाँ पे Ea लिखा हुआ है, ठीक है, थोड़ा, अ, रिड्यूस दिख रहा है, और ई जो आपकी ई वन जो है, ई वन से Ea जो रिएक्शन है वो Activation Energy के नाम से इसको जाना जाएगा। और जो ई वन डैश, ठीक है, इसको Ea डैश, ये आपकी प्रोडक्ट की Activation Energy होगी, ठीक है, ये आपकी प्रोडक्ट की Activation Energy होगी, ठीक है, ये, ये होगी आपकी Ea dash product activation energy, ठीक है। और Ea है आपकी, ये रिएक्टेंट की एनर्जी है, ठीक है, जो आपका Ea है ये रिएक्टेंट की एनर्जी है, रिएक्टेंट एनर्जी, ओके। और Ea डैश ये आपकी होगी प्रोडक्ट की Activation Energy, तो ई को डिनोट किया गया है, रिएक्टेंट्स की, अ, Activation Energy है, और Ea डैश है ये आपका प्रोडक्ट का Activation Energy है। इसका डिटर्मिनेशन देखिए किस की तरह से किया जाता है, यानी सक्रियण ऊर्जा का निर्धारण, सक्रियण ऊर्जा का निर्धारण, ठीक है, activation determination of activation energy, ठीक है। सक्रियण ऊर्जा का निर्धारण किस तरीके से किया जाता है, देखिए इसके थ्योरम को देख लेते हैं। सक्रियण ऊर्जा का अगर हम निर्धारण करेंगे तो एक सा-, एक साइंटिस्ट हुए थे जिनका नाम था आर्हीनियस, ठीक है, क्या नाम था उनका, आर्हीनियस। आर्हीनियस के अनुसार, यानी आर्हीनियस साइंटिस्ट ने बताया था, ठीक है, एक साइंटिस्ट थे आर्हीनियस ने rate of constant activation energy तथा टेम्परेचर के रिएक्शन को एक्सप्लेन किया था, ठीक है। जो आर्हियन, आर्हीनियस साइंटिस्ट थे उन्होंने जो, अ, rate of constant activation energy तथा टेम्परेचर के रिएक्शन को एक्सप्लेन किया और <clears throat> जो मैथमेटिकली इसे निम्न प्रकार से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। आर्हीनियस यानी K equal to A E is Ea upon R T. मान लीजिए इसको मान लिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है, ओके। और इन्होंने दिया K equal to A E N of A E, uh, Ea upon R T, equation number हो गया ये आपका फर्स्ट हो गया। Taking the log of equation first, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट में क्या करेंगे, लॉग लेने पर देखिए जब लॉग लेंगे तो In K equal to I N A minus Ea upon R T, ये हो गया आपका इक्वेशन सेकंड, और लॉग ई इक्वल टू वन यहाँ से लिख देंगे इसको। इस प्रकार से जो क्वेश्चन को, उम, किसी भी प्रकार से लिखा जा सकता है। इस प्रकार से भी देखिए, इसका log value two point three zero three log ten K equal to होगा आपका टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और ये होगा log ten A minus Ea upon R T. Okay, इस तरह से भी हम इस, इस इक्वेशन को डिनोट शो अप कर सकते हैं। जो अब देखिए डिवाइडेड बाई यानी डिवाइडेड बाई two point three zero three, ठीक है, इसको डिवाइड जब करेंगे then divided by two point three zero three log ten K equal to log ten A minus Ea upon R T into two point three zero three, यानी टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे किसको, Ea अपॉन आर टी को। तो यहाँ पे क्या बनता है देखिए, नेक्स्ट होगा आपका लॉग टेन के इक्वल टू माइनस का Ea, देखिए जो ये माइनस है आपका अपॉन ऊपर चला जाएगा, minus Ea upon two point three zero three R, और यहाँ पे होगा I upon T plus log ten A, ठीक है, ये आपका इक्वेशन नंबर फोर्थ बन जाता है। उसके बाद में इक्वेशन फोर्थ बराबर y equal to M X plus C type की है, यानी जो आपकी इक्वेशन चार है वो किस तरह की है, y equal to M X plus C type की इक्वेशन फोर आपका बिहेव करती है, ठीक है। और, और इनकी जो स्ट्रेट आए, जो स्ट्रेट, स्ट्रेटनेस होती है वो क्या करती है, एक रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन टाइप पे रहती है, रिप्रेजेंट होती है जो इसकी स्ट्रेट वो कैसी होती है, थोड़ी डिम टाइप की होगी, थोड़ी सी आ, कम होगी। स्ट्रेट, स्ट्रेटनेस की जो इनमें जो प्रोडक्टिविटी होती है वो बहुत ही कम होती है। अतः ये, अतः ये क्राफ्ट, अतः ये क्राफ्ट ही तथा लॉग टेन के के बीच में प्ले यानी कि क्या करते हैं, ब्लॉक किया जाता है। इनको क्या करेंगे, यानी लॉग टेन के बीच में ब्लॉक कर दिया जाता है, तब एक स्ट्रेट लाइन प्राप्त होती है। और ग्राफ जो नीचे दिया गया है आपका इस तरीके से, एक लाइन टाइप का ये शो करेगा। इसकी शेप होती है देखिए वन अपॉन टी इधर शो करेगा आपका, इधर जो आपकी, अ, लाइन बनी हुई है वो आपकी लॉग टेन के, यानी एक एंगल इनके बीच में जो क्रिएट होगा उस एंगल को मान लीजिए यहाँ पे थीटा डिग्री इसको मान लेते हैं, ठीक है। अब जो स्लोप होगा, slope tan theta equal to Ea upon two point three zero three R. तो यहाँ से ये क्लियर होता है कि इस प्रकार के मेथड द्वारा हम किसी भी Activation Energy को क्या करेंगे, डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। यानी Activation Energy को इस प्रकार से हम किसी भी, किसी भी मेथड द्वारा, यानी जो आपका एक मेथड बनता है, लाइन मेथड है ये, तो इस मेथड के द्वारा हम किसी की भी Activation Energy को डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में आता है आपका, ठीक है, आज हमारा जो टॉपिक है उसके बाद में हम किसी नए फिर वीडियो के साथ में उपस्थित होते हैं। तब तक देखते रहिए हमारे को इस लगातार चैनल Paper hacker को। हम फिर किसी नई वीडियो के साथ में फिर उपस्थित होते हैं।